हलो स्टूडेंट्स वेलकम पैक हम आगे अपने संचेन बुक का फोर्थ चैप्टर मेरा छोटा सा निजी पुस्तकाले तो ये लिखा है धरमवीर भारती जी ने इस पार्ट के लिखक है उन्होंने उन्होंने बताया हमको यहाँ पर कि किस तरीके से उनके पास एक छोटा सा निजी पुस्तकाले था उन्होंने कैसे इस पुस्तकाले का निर्माण किया कब उन्होंने पहली पुस्तक खरी दी उन्हें पुस्तकों के बारे में इतना इंटरेस्ट क्यों हुआ कि वो किताबों को पढ़े और किस तरीके से उन्होंने अपने आखरी वक्त भी उसी पुस्तकाले में ही बिताए तो यहाँ पर हम उनके बारे में जानने शुरू करेंगे कि उन्होंने किस तरीके से अपना एक खुद का निजी पुस्तकाले यहाँ पर बनाया चलिए देखते हैं क्या बोल रहे है धर्मवीर भारती जी प्रस्तुत आत्म कथ्या आत्मक रचना ये उन्हें अपने बारे में लिखी है आत्म कथ्या मतलब अपनी ही कथा सुनाई है रचना मेरा छोटा सा निजी पुस्तकाले प्रसिद्ध रचनाकार एवं पत्रकार धर्मवीर भारती के निधन से 7-8 साल पूर्व की है उनके मरने वाले थे उससे पहले उन्हें 7-8 साल पूर्व लिखी सन 1989 एश्वी में लेखक एक बार गंभी रूप से बिमार हुए यानि कि बहुत जादा बिमार हुए वे एक के बाद एक जबर्जस हार्ट अटेक की चपेट में आए मतलब उन्हें एक के बाद दूसरा हार्ट अटेक पढ़ा तो बहुत जादा वो उसके चपेट में आ गए थे अस्पतार में इलाज के बाद लेकक अर्द मृत्यू की अवस्था में घर वापस आए मतलब उनका कंडिशन ऐसी अच्छी नहीं थी कि वो चल फिर चल के सब कुछ कर सके तो उनकी अवस्था ऐसी थी कि वो बेड़ पर ही रहेंगे तो वो घर वापस आए वहाँ उन्होंने जिद्ध ठान ली कि उन्हें उनकी किताबों वाले कमरे में ही रखा जाए यानि उन्होंने जिद्ध ठान ली थी कि अब मैं अपने बेडरूम में नहीं जाओंगा मुझे मेरा बेड कहां पे लगाई है जहां मेरा निजी पुस्तकाले मतलब मैं अपनी किताबों के साथ ही रहना चाहता हूँ तो उनका बेड वहाँ पे लगाये गया लाइब्रेरी नुमा कमरे में लिटा दिया गया यानि कि उनको उस लाइब्रेरी नुमें एक कमरा था उसी में लिटा बहुत धेर सारी किताब थी लेखक को डॉक्टर की हिदायत थी कि वे पूरी तरह से आराम करे उन्हें चलना बोलना पढ़ना सब मना कर दिया गया था ना वो चले ना किसी से साथा बोले और ना ही पढ़े उन्हें किसी तरह का भी स्ट्रिस नहीं लेना था लेखक उस छोटे से निजी पुस्तकाले में जो अब काफी विस्तृत है मतब अब विस्तृत हो चुका है बढ़ चुका है लेटे हुए थे लेखक ने परी कथाओं में पढ़ा था कि एक राजा के प्राण उसके शरीर में नहीं बलकि तोते में रहते हैं वैसे ही उन्हें भी लगता था कि उनके प्राण भी उनके शरीर में नहीं है तो क्या हुआ हम लोगों ने भी पढ़ाए हमने भी भाई अपने वश्पन में एक कहानी पड़ी थी कि एक राजा था उसकी जान जो है वो एक तोते में थी मतलब हर कोई इस राजा को मारने की बहुत कोशिश करता मगर मार ही नहीं पाता क्योंकि अगर तोते को हाम करेंगे तो ही राजा को हाम होता तो उसी तरीके से यहां पर लेखक की जान भी खुद उनके शरीर में नहीं रहती थी उनकी जान किसमें बसते थी? उनकी किताबों में तो यहां पर उन्होंने ये चीज़ हमको बताए उनका पुस्तकों के प्रती ये प्रेम था कि उनकी पुस्तक उनके लिए बहुत जादा प्रियती ये चीज़ उन्होंने यहां पर हमको समझाने की कोशिश करें उनके प्राण शरीर से निकल चुके हैं और वे इन हजारों किताबों में बस गए हैं जो पिछले 40-50 वर्षों में धीरे धीरे उनके पास जमा होती गई जब आरे समाज का सुधारवादी आंदोलन शीर्ष पे था तो यहां पर उन्हें ने बताया कि अब उनके प्राण निकल चुके हैं मतलब उनको ऐसा लग रहा था कि उनके प्राण अब निकल चुके हैं और उनके प्राण कहां बसे हैं इन किताबों में बसे हुए ये किताबे उन्होंने करेबन 40-50 साल पहले एकठा करने शुरू करे थी जो अब इतनी ज़ादा इतनी सारी किताबे एक बैक तो नहीं आती है वही आप थोड़ी लोगे एक लोगे दो लोगे तीन लोगे धिरे धिरे करके एकत्र होती है न उसी तरह 40-50 सालों से वह ये किताबे एकत्र कर रहे थे कब से ये आरे समाज की सुधारवांदी आंदोलन शीर्ष पे था तब से तब लेखक के पिता आरे समाज रानी मंडी के प्रधान थे यानि कि जब आ रहे समाज को सुधारने का काम आंगरन चल रहा था तब तब वो रानी मंडी में एक प्रधान थे पिता जी हूंगे और मा स्तरी सिक्षा के लिए आदर शिकन्या पाठशाला की इस्थापना की थी उसके लिए सिर्फ उन्होंने लड़कियों के लिए पाठशाला खोली थी उनकी मा ने इन बातों से बचपन में ही लेखक प्रभावित होते रहे अब दोनों ही सुधार समाज सुधार से डेटेट काम कर रहे थे माता पिताजी तो भई बच्चे पर तो असरा नहीं था तो ल लेखक को बच्चपन में ही नेमित रूप से आरेमित आय जितने भी मित्र आते थे वो सापताहिक, बामदेम, सरस्वती, ग्रहणी और बाल पत्रिकाएं, बाल सखा एवन चमचम पढ़ने का अफसर मिला। लेखक के बच्पन का पूरा महौली पुस्तकों के संपर्क में था। इसलिए तो भाई बच्पन से ही पुस्तकों के साथ थे, तो उनके अंदर ये पुस्तकों का लगाव बहुत शुरू से बच्पन से उनके अंदर था। लेखक पर इन चीजों का प्रभाव पढ़ा और उन्होंने अपने बालिकाल में स्कूली किताबों से अधिक इन किताबों और पत्रकाओं को पढ़ा। यानि कि जो स्कूल की किताबे होती थी उससे जादा इन किताबों को पढ़ने में इंटरेस्ट रखते थे। बहुत पढ़ते थे, जो उन्हें मिल जाया वो किताब इनको पढ़ने में इंटरेस्ट रहता था। अपने छोटे से निजी पुस्तकाले के विशे में लेखक ने बताया कि कैसे उस पुस्तकाले का विकास हुआ। और कब शुरुवात हुई? कब इस लगू पुस्तकाले के लिए पहली किताब खरी दी गई इस सब का वर्णन भी लेखक ने इस पार्ट में किया है कि मतलब उन्होंने कैसे पहली किताब खरी दी, कैसे और विक्सित हुआ उन्होंने कैसे सोची कि हम ऐसे पुस्तकाली की शुरुवात कर सकते हैं तो ये सोच से लेकर शुरू कैसे हुआ ये सारी चीजे जो हैं उन्होंने इस पार्ट में हमको वर्णित किया है लेखक को स्कूल में दो किताबें इनाम में मिली थी यानिका उन्होंने कुछ कियाओ का प्रतियुक्ता है उनको दो किताबें पुरसकार के रूप में मिली एक किताब के माध्यन से लेक को पक्षियों से भरे आकाश का ग्यान हुआ मतलब एक किताब किस थी? पक्षियों के बारे में थी कि पक्षि किस तरीके से अपना जीवन वतीत करते हैं इन सब चीजों के बारे में नौलज थी उसमें और दूसरी किताब में रहस्यों से भरे समुद्र का ग्यान था एक तरफ जहां आकास का क्यान दिया गया था दूसरी किताब में उनको समुद्र का ग्यान दिया गया था समुद्र में कैसे जीर जन्तु रहते हैं कैसी गहराई है, कैसे क्या है कैसे हमारे जीवन के लिए समुद्र आविश्रक है ये सारी चीजें की जानकारी थी लेखक के पिताजी ने अपनी निजी लाइबरेरी के एक खाने से अपनी चीजें हटा दी यानि कि लेखक के जो पिताजी थे उन्होंने एक खाना खाली कर दिया और लेखक के लिए उसे सुरक्षत कर दिया कि अब तुम यहाँ पर अपनी सारी चीजें रखो लेखक से बोला कि तुम यहाँ पर जो चीज़े तुम रखना चाहते हो अपनी पुस्तके या अपना सामान तुम यहाँ पर अपना सामान रख सकते हो उन्होंने ऐसा करके लेखक से कहा आज से ये खाना तुम्हारी अपनी किताबों का है ये तुम्हारी अपनी लाइबरेरी है पस यहीं से लेखक की निजी लाइबरेरी का आरम हुआ तो जब उनको दो किताबे मिली तो भाई पिता जी भी बहुत उचाहित हुए कि भाई हमें इस चीज़ का प्रोसाहन देना चाहिए तो उन्होंने क्या किया? उन्होंने अपनी लाइबरेरी में से एक खाना खाले किया और कहा कि इस जगा तुम अपनी लाइबरेरी बनाओंगे पहले तो छोटा सा उन्होंने छोटा सा एक जगा दे दी कि यहाँ पर तुम अपना और आज से यह तुम्हारा निजी पुस्तकाले तुम्हारा अपना परस्नल तो इस तरीके से यहां उन्हों जो है लेखक को प्रोच साहित हुआ कि वो अपना निजी जो है पुस्तकाले बनाएंगे लेखक स्कूल कॉलेज की सिक्षा करने के बाद एक दिन युनिवरसिटी पहुँचे उन्होंने अपनी स्कूल कंप्रीट कर ली और कहा पहुचे युनिवरसिटी गए पढ़ने के लिए अध्यापन की दुनिया में भी गए अध्यापन मतलब दूसरों को पढ़ाने की यानि कि बच्चों को पढ़ाने का जैसे काम होता है वो वाला कार cradle भी उन्होंने किया अध्यापन चोड़कर लेखक इलाबाद होते हुए मुंबई आ गए उन्होंने अध्यापन कारे छोड़ा तो वो इलाबाद से कहां आ गए मुंबई आ यहां आकर संपादन की दुनिया में प्रवेश किया मतलब लिखने लगे और उनकी जो कहानी लेख यह सब चीज़े जो है वो छपने लगी इसी रफतार में और इसी क्रम में लेखक की निजी लाइबरेरी का विस्तार भी होता चला गया हम पढ़ाई से ही जुड़े रहे हैं हमने खुद पढ़ा स्कूल पढ़ा फिर यूनिवर्सिटी आए वहाँ पढ़ा फिर दूसरे बच्चों को हम पढ़ाने लगे अध्यापन के कार में आए अध्यापन के कारे के बाद संपादन कारे में आए मतलब हमने लिखना शुरू किया और उसको छपवाना शुरू किया तो शुरू से लेकर आखिर तक किस से रहे हम पुस्तकों से ही तो जुड़े रहे पढ़ाई लिखाई से जुड़े रहे तो अब हमें अपना विद्याले बनाना है तो इसकी प्रेड़ना उन्हें कहां से मिली? इलहाबाद में जब वो थे तब उन्हें इस चीज की प्रेड़ना मिली लेखक के जीवन में पहली बार साहितिक पुस्तक की खरीद के विशे में बताते हैं मतलब उन्हें पहली पुस्तक कब खरीदी? साहित की उन्हें पहली पुस्तक कब खरीदी और कैसे खरीदी? इसके बारे में वो बताते हुए हमसे क्या कहते हैं कि मा की कहने पर लेखक ने देवदास फिल्म देखने का निश्चे किया मा ने बोला कि जो बेटा तुम देवदास फिल्म देख करा हूँ मा ने उस चीज़ के लिए उनको इंकरज किया तो वो गए भाई देखने के लिए वक पुस्तकों को बेचने और पुरानी पुस्तकों को खरीदने से बेच दो रुपियों को लेकर सिनेमा घर देखने गए तो उन्होंने क्या हुआ कि पुरानी पुस्तके जैसे हम बेच देते हैं ठीक है ना पुरानी पुस्तके होती जो हम दूसरों को बेच देते हैं उसमें जो पैसे मिलते हैं उनको बचाकर हो गयते फिल्म को देखने के लिए लेकिन फिल्म शुरू होने में थोड़ी दोर होने की वज़ा से वहीं सामने किसी किताब की दुकान पर लेखक की नजर पड़ी अगो पहुँच गये टिकेट खरीद लिया मगर अभी फिल्म शुरू होने में टाइम था तो क्या हुआ उनकी नजर एक सामने स्टॉल पर पड़ी जहां पर कुप सारी किताब ये थी किताब की दुकान थी तो वो वहाँ पर चले गए लेखक ने शरचन चटोपाध्याई की पुस्तक देवदास रखी हुई थी उस जब उस पर गए तो उनकी नजर वहाँ पर रखी हुई पुस्तक पर पड़ी तो उन्होंने देखा कि ये तो शरत उपाध्या दोरा रचे थे देवदास है लेखक का ध्यान उस और खिच गया अब वो उस चीज़ करत केंद्रित हो गए लेखक ने कीमत पूछी तो पता चला एक रुपए मात्र यानि एक रुपए की वो बुख है दुकान दान ने एक रुपए से कम में ही पुस्तक उन्हें दे दी यानि एक रुपए से कम में उन्हें पुस्तक दे दी तो वो पुस्तक लेकर दस आने में यानि कि दस आने में लेखक को मिल गई लेखक ने बचे एक रुपए छे आने मा को लोटा दिये ये पहली किताब स्वयम लेखत द्वारा खरी दी गई थी ये जीवन भर याद रखने वाली घटना थी यानि कि उनके टिकट लेने के पास उनके पास दो रुपे बचे थे दो रुपे में क्या हुआ उन्होंने दस आने की किताब उनको मिल गई थी अब किते बचे थे उनके पास बचे हुए थे एक रुपे छे आना तो वो लेकर उन्होंने मा को लोटा दिया इस तरीके से उन्होंने पहली किताब खरी दी थी उन्हों मिले तो पहले उनको इनाम में मिली तो दो पुस्तके लेकिन अब इन्होंने पहली बार किताब खरी दी यह पहली किताब सम लेखर ने खरी दी वह जीवन भर याद रखने वाली खटना थी लेखक ने पुस्तक जमा करने का इडादा भी बना लिया था अब उनके मन में आ गया था कि मैं जो हूँ अब खुब पस्तके इकठा करूँगा यानि कि मैं अपनी खुद की लाइबरेरी बनाऊँगा और धीरे धीरे करके उनकी निजी लाइबरेरी में हिंदी, अंग्रेजी के उपन्यास, नाटक, कथा संकलन, जीवनिया, संस्मरण, इतियास, कला, पुरातत, राजनीती की हजारों पुस्तके इकठा हुए मलब उन्होंने सिर्फ हिंदी की ही नहीं, हर दरेगी पुस्तके उन्होंने इकठी करी ऐसा ही किसे इकठा करी, क्योंकि उनको इंट्रेस था तो उनको पढ़ते भी थे तो उन्होंने अपनी लाइबरेरी में ये सभी इकठा कर ली लेखक पीछे नशर दोड़ाते हैं, मतलब अब अपने वो पीछे की तरफ नजर दोड़ाते हैं पहले के समय में, तो उन्हें अपनी पहली किताब खरीदने की प्रबल इच्छा याद आती है कि किस तरीके से उन्होंने अपनी पहली किताब खरीदी थी वो देवदार सुल्म देखने गए थे और उनके पास पैसे कम बज़े थे तब भी उन्होंने वो किताब खरी दी लेखक भारत के ही नहीं विश्व स्तर के एक जाने माने विद्वान है यानी कि धर्म वे भारती जी सिर्भारत कहने विश्व के भी जाने माने विद्वान है। वे भारती पत्रकारिता के लिए गौरफ का विशेश बने हुए। उन्होंने बहुत अच्छे-च्छे लेख लिखे हैं, बहुत सारी चीज़े लिखे हैं। उनकी लाइब्रेरी में रिनर मारिया, रिलवर्फे, स्टीव इस्ट्री फ्रेंड जवीन, मोसापा, चेखव, टॉल्स्ट्राइ, दास्तावोस्की, मायवोस्की, स्टीफिन्स स्पेंडर, आयदेन एशावरा पाउंड, यूजीन ओर नील, अलवेयल काम और आयोनेस को पिका फार्सी, सभी के लैंग्वेजिस की किताबें उनकी लाइब्रेरी में मौजूद हैं हिंदी में कबीर, सूर, तुल्सी, रस्खान, जैसी, प्रेम, चंद, पंथ, निराला, महादेवी के साथ और कितने ही लेखकों, चिंतकों की साहितिक क्रतियां भी पुस्तकाले से भरा है मतलब सिर्व उन्होंने हिंदी, मतलब भारतिये ये नहीं, विदेशी कवियों और लेखकों की किताबों का भी संग्रे किया हुआ है बिमारी की हालत में लेखक से मिलने आएं मराची के वरिष्ट कवी, वरंदा करंदीकर ने लेखक से कहा ये उनसे मिलने आए थे मराची के कवी तुनोंने क्या कहा? भारती यानि कि कर्मिर भारती जिसे बोले कि भारती ये सेक्ड़ो महापुरुष जो पुस्तक रूप में तुम्हारे चारों और विराज मान हैं इन्हीं के आशर्वाद से तुम बचे हो इन्होंने तुम्हें पुनर जीवन दिया है यानि कि उन्होंने बोला कि इन सभी कवियों और लेखोकों के आशिरवाद तुम्हारे उपर हैं तभी तुम दो-दो हार्ट अटेक के बाद भी आज जीवित हो ये उन्हीं का आशिरवाद है लेखक ने मन्ही मन में कंदिकर को और उन महापूर्षों को प्रणाम किया कि मैंने किस तरीके से इन सभी का आशिरवाद प्राप्ति किया तो यहाँ पर ये पार्ट मैंने आपको बहुत अच्छी तरह समझाया याद रखिए इसमें बहुत सारे कवियों देशी और विदेशी सभी कवियों के और लेखोकों के नाम आएं उनको आपको थोड़ा सा याद करना पड़ेगा हो सकता है आपसे पूछ लिया जाए उनकी पुस्तकाले में मौझूद कुछ विदेशी लेखोकों के नाम बताईए जिनकी कृतियां उनके पुस्तकाले में मौजूद हैं तो इस तरीके से आपको वहाँ पर लिखना पड़ेगा तो आपको उनके कुछ नाम याद करने पड़ेंगे I hope ये चैप्टर आपको समझ में आओ गया होगा प्रश्ण उत्तर के लिए हमारे नेक्स्ट वीडियो का वेट करें थैंक यू बाबाई